Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। साथियों, mp assistant professor exam जो कि सितंबर महीने में प्रस्तावित है और हम लोग अभी पेपर वन की तैयारी कर रहे हैं और इस पेपर वन के क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। बताते चले कि पेपर वन कंपलसरी होगा सभी के लिए, ये कंपलसरी है सभी के लिए। आप किसी भी विषय से असिस्टेंट प्रोफेसर में अप्लाई किए हो, आप सभी के लिए अनिवार्य है और इसके लिए classes Exam Fighter No 1 पे लगातार जारी है। तो पेपर वन की कंप्लीट तैयारी पर हमारे साथ बिल्कुल फ्री मुफ्त में कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके और सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन प्राप्त करके आप तैयारी कंप्लीट कर सकते हैं। आज ये क्लास नंबर फिफ्टीन है। क्लास नंबर फिफ्टीन में आप सभी का पुनः हार्दिक स्वागत है। और अभी हम लोग देख रहे हैं मध्य प्रदेश के प्रमुख व्यक्तित्व, इसी में इसकी भी इसका जो सीरीज चल रहा है इसी में आज हम लोग देखेंगे मध्य प्रदेश के प्रमुख राजनीतिक यानी प्रमुख पॉलिटिशियन है ना, जो पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हैं और इन्वॉल्व थे, इन सभी महान हस्तियों को हम लोग देखेंगे। तो इस पर हम लोग दो पार्ट में देखेंगे। ये पार्ट वन वीडियो है, पार्ट वन मध्य प्रदेश के प्रमुख राजनीतिक को भी देखेंगे। इसका सेकंड पार्ट भी आएगा जिसमें मध्य प्रदेश के अन्य प्रमुख राजनीतिक को देखेंगे, अदर पॉलिटिशियन को के बारे में देखेंगे, उनके बारे में ब्रीफ हिस्ट्री जानेंगे, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनते हैं और हर एक एग्जाम में लगभग आप एमपी का देखेंगे तो यहाँ से भी प्रश्न आए हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्लासेस को। पुराने, ये सब पुराने नेता रहे हैं, पुराने पॉलिटिशियन रहे, उन वहीं से स्टार्ट करके हम लोग प्रेजेंट तक आएंगे। सबसे पहले आप नाम देख लें, मौलाना बरकतुल्ला। मौलाना बरकतुल्ला ये कौन थे? इनका जन्म सात जुलाई अठारह सौ चौवन को हुआ था। सात जुलाई अठारह सौ चौवन को भोपाल में हुआ था। और अमेरिका में जो गदर पार्टी बनी थी उन्नीस सौ तेरह में, जिन्होंने कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और भारत में सशस्त्र विद्रोह करने की योजना बनाई थी, उसी गदर पार्टी की स्थापना की, जिसमें कि लाला हरदयाल मुख्य थे और उसी में बरकतुल्ला भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण सदस्य थे, संस्थापक सदस्य थे। अमेरिका में गदर पार्टी की स्थापना की और विदेशों में भारत की स्वतंत्रता के लिए अपना पक्ष रखा, यानी गदर पार्टी के नेता थे, आप इतना जान लें। और एक नवंबर उन्नीस सौ तेरह को उन्होंने गदर नामक साप्ताहिक पत्रिका भी निकाला था, जिसमें अन्य लोगों का भी योगदान था, लेकिन बरकतुल्ला के भी उसमें महत्वपूर्ण भूमिका थी। लाला हरदयाल इस गदर पार्टी के प्रमुख थे, तो उसके साथ उन्होंने काम किया था। ये मध्य प्रदेश से संबंधित थे। अगला है रविशंकर शुक्ल। रविशंकर शुक्ल के बहुत बड़े पॉलिटिशियन रहे हैं मध्य प्रदेश के। इनका जन्म मध्य प्रदेश के सागर जिले, मध्य प्रदेश के सागर जिले के रहली तहसील के गुड़ा नामक ग्राम में हुआ था। कब हुआ था? दो अगस्त अठारह सौ सतहत्तर को। रविशंकर शुक्ल का जन्म कहाँ हुआ था? सागर जिले, सागर जिले के रहली तहसील के गुड़ा नामक ग्राम में दो अगस्त अठारह सौ सतहत्तर को हुआ था। और रविशंकर शुक्ल मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? रविशंकर शुक्ल। आज़ादी के आंदोलन में भी इन्होंने गांधी जी के साथ भाग लिया था और गांधी जी के आंदोलनों में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। और उस समय मध्य प्रदेश में जितने भी गांधी जी के आंदोलन मध्य प्रदेश के क्षेत्रों में हुए, उसमें रविशंकर शुक्ल की महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। और अभी एक यूनिवर्सिटी है मध्य प्रदेश में, रविशंकर शुक्ल यूनिवर्सिटी, जिससे आप लोग परिचित होंगे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। कैलाशनाथ काटजू। कैलाशनाथ काटजू भी मध्य प्रदेश के थे। इनका जन्म 17 जून अठारह सौ सतासी को हुआ था और मध्य प्रदेश के जावरा, मध्य प्रदेश में पहले एक रियासत हुआ करते थे, जावरा रियासत, छोटी सी रियासत थी इंदौर के निकट, वहीं पर इनका जन्म हुआ था। तो जन्म कब हुआ था? 17 जून अठारह सौ सतासी को मध्य प्रदेश के जावरा रियासत में हुआ था। ये पैसे से वकील थे, पैसे से एडवोकेट थे ये। उन्नीस सौ सैंतीस को कांग्रेस में शामिल हो गई और इन्होंने बहुत से स्वतंत्रता सेनानियों के लिए जो जेल चले गए थे उनके लिए कैलाशनाथ काटजू ने फ्री में उनकी वकालत की, उनकी पैरवी की, उनसे कोई फीस नहीं लिया क्रांतिकारियों को बचाने के लिए। इसके अलावे उन्नीस सौ सत्तावन से बासठ, आज़ादी के बाद उन्नीस सौ सत्तावन से बासठ तक कैलाशनाथ काटजू मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे। इसके अलावे अन्य राज्यों जैसे उड़ीसा और बंगाल के राज्यपाल भी रहे थे कैलाशनाथ काटजू। तो काफ़ी बड़ा नाम है मध्य प्रदेश के लिए, इसे आपको याद रखना चाहिए, कैलाशनाथ काटजू। चलिए अगला है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ये कोई परिचय के मोहताज ही नहीं है। आप जैसे भीमराव अंबेडकर का नाम याद करते हैं तो छुआछूत से भारत को मुक्त करने वाले प्रमुख नेता, संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष, और इनका नाम सिर्फ भारत में ही नहीं पूरे विदेशों में भी इनका नाम है। तो मध्य प्रदेश के ही थे ये। इनका जन्म चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को हुआ था। हाल ही में चौदह अप्रैल को भी आप लोगों ने देखा होगा बड़े ही धूमधाम से पूरे देश में इसकी जयंती को मनाया गया। और इसका जन्म चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को महू, महू में हुआ था, जो कि इंदौर जिला में स्थित है। तो चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को मध्य प्रदेश के इंदौर जिले के महू में इसका जन्म हुआ था। ये भारतीय संविधान का जो निर्माण हो रहा था, जिस संविधान सभा का गठन किया गया था, उसमें सबसे महत्वपूर्ण समिति थी प्रारूप समिति। इस प्रारूप समिति के अध्यक्ष भी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। इसके इसी योगदान को देखते हुए भारत का प्रथम कानून मंत्री भी इसे बनाया गया था। और इसकी इस महत्वपूर्ण भूमिका को याद करते हुए भारत सरकार ने उन्नीस सौ नब्बे में इसे भारत रत्न भी दिया, यानी भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर।
थे और इनके बारे में बहुत सारी चीज़ें हैं। भीमराव अंबेडकर पर स्पेशल लोग रिसर्च करते हैं, इस पर यूनिवर्सिटी है भारत में कितने, इन पर क्लासेस चलेगी तो महीनों चल जाएगी, इतना इनके बारे में रिसर्च हो चुका है। तो भीमराव अंबेडकर के बारे में हम लोग ज़्यादा डिटेल कहीं से भी पढ़ सकते हैं। फिलहाल आप जान लें ये मध्य प्रदेश से थे, इसलिए उसमें उस इसी सीरीज में उनका जिक्र आना जरूरी था। चलिए आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा परिचय हैं, परिचित होंगे, नेशनल लेवल का नाम है इन सभी का। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा भी मध्य प्रदेश से थे। कांग्रेस के शासन में केंद्रीय कैबिनेट मंत्री भी रहे थे और उन्नीस सौ बावन से छप्पन तक, उन्नीस सौ बावन से छप्पन तक यह भोपाल स्टेट के मुख्यमंत्री थे। पहले जो इन नाम था भोपाल स्टेट यहाँ पर, तो उसी के ये मुख्यमंत्री भी रहे थे। उन्नीस सौ बिरानवे से संतानवे तक, 1992 से 1997 तक भारत के राष्ट्रपति भी रहे। यानी ये भारत के राष्ट्रपति भी रहे हैं और पूरे एक टर्म को पूरा किया है। इन्होंने Congress approach to international affairs, Congress approach to international affairs नामक एक पुस्तक भी लिखी, जिसमें कांग्रेस के बारे में इन्होंने लिखा है और उसका इंटरनेशनल रिलेशन के बारे में लिखा है डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा ने। ये भारत के राष्ट्रपति रहे। अगला है विजय राजे सिंधिया। विजय राजे सिंधिया, विजया राजे सिंधिया भी आपको कहीं मिलेगा, कहीं विजय राजे सिंधिया है, ठीक है। राजमाता के नाम से प्रसिद्ध है मध्य प्रदेश में, इसे राजमाता कहा जाता है। ग्वालियर की राजमाता के नाम से मध्य प्रदेश में प्रसिद्ध है। इनका जन्म 12 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को, जिसका भी जन्म 12 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को सागर जिले, मध्य प्रदेश के सागर जिले के ठाकुर महेंद्र के यहाँ हुआ था। ठाकुर महेंद्र कौन थे? नेपाल के राजा के वंशज थे। ठाकुर महेंद्र नेपाल के राजा के वंशज थे, सागर जिले के थे, उन्हीं के यहाँ इसका जन्म हुआ था। इसका जो विवाह हुआ ग्वालियर राजघराना के महाराज जीवाजी राव सिंधिया से हुआ था। ग्वालियर राजघराना के जीवाजी राव सिंधिया से हुआ था। इसके पिता जो ठाकुर महेंद्र थे, ये ग्वालियर के डिप्टी कलेक्टर हुआ करते थे। मतलब दोनों तरफ से, अपने मायके से भी और ससुराल से बहुत ही बड़े खानदान से थी ये शुरू से ही। बाद में विजयराजे सिंधिया कांग्रेस के टिकट पर, पहले तो राजवंश था हमारे देश में, राजवंश की जब सत्ता चली गई तो आज़ादी के बाद जब देश में चुनाव हुए तो उन्नीस सौ सत्तावन में प्रथम बार कांग्रेस के टिकट से ये चुनाव लड़े और लोकसभा में जीत हासिल की। किस लोकसभा क्षेत्र से? गुना, जिस उसी क्षेत्र से आज अभी जो ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं, इनके पोता हैं, वो भी वहीं से चुनाव लड़ते हैं, मध्य प्रदेश के गुना से लोकसभा के लिए चुनाव लड़ते हैं। और ये कांग्रेस के टिकट से लड़े थे, लेकिन बाद में 10 सालों के बाद उन्नीस सौ सड़सठ में यह जनसंघ में शामिल हो गई और वही जनसंघ जब बीजेपी में तब्दील हो गई तो ये बीजेपी में भी शामिल हो गई। हालांकि 25 जनवरी 2001 को इनका निधन हो गया। ये थे सब महत्वपूर्ण पॉलिटिशियन। इसके बाद हम लोग विजय राजे सिंधिया के बाद नेक्स्ट क्लास में माधवराज सिंधिया वगैरह को भी देखेंगे, ज्योतिरादित्य सिंधिया को देखेंगे, फिर अटल बिहारी वाजपेयी के बारे में देखेंगे और भी बहुत सारे लंबी फहरिस्त है। इन सभी को हम लोग आगे के क्लासेस में देखेंगे। फिलहाल हम लोग आज के क्लासेस में इतना ही करते हैं साथियों। Thank you very very much for watching this video and connecting to exam fighter number. साथियों इसी प्रकार अगर आप चाहते हैं कि आप भी पेपर वन की कंप्लीट तैयारी करें बिल्कुल मुफ्त और 50 में से 45 प्रश्न को अगर आप सही करना चाहते हैं तो हमारे क्लासेस का बने रहें और आपको एश्योर करता हूं आपकी पेपर वन में बहुत ही अच्छा स्कोर रहेगा और ये आपके रिजल्ट में डिसाइडिंग फैक्टर निभाएगा। Thank you, धन्यवाद। अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल बटन को क्लिक करें ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Thank you, धन्यवाद।